आदव, जिला तरक्याती काउंसल के इंतखाबाद जम्मो कश्मीर में जोरो शोर से चल रहे हैं। किस बात से मतासर होके सियासत का कदम आपने चुना है। अगला स्वाल राइनुका जी से यह होगा कि अगर यह रामबन भी टेरिटोरियल कंस्टिंसी से अगर आप यह जी चाती हैं तो यहां के अवाम के लिए यह क्या करेंगी। हमारी पार्टी का मैंफेस्टोर जारी हो चुका है। मैंने भी प्रियोर्टी पे आपना विजन डाकोमेट जारी किया है। जिस से हमारे डोडा और जोरी में वन स्टाप सेंटर है। मेरी प्राथमिकता यही रहेगी कि रामन में भी एक वन स्टाप सेंटर खोला जाए। जिसमें महलाय और बच्चों की समस्याओं का हल एक ही छत के नीचे हो। दूसरा मेरा यह है कि हमारे अनारदाने की प्रोसेसिंग यूनट खोला जाए। जहां पर हमारे ग्रीब लोगों को रोजगार मिले और मेरे किसान भाईउं को अच्छी कीमत मिले। हमारे निचले हिस्से नाश्री से टंगरतत लोगों की मेन- इंकम-सोर्स नारदाना ही है। कारकी जितनी भी योजना है, आयुश्मान भारत, पर्दानमत्री आवास योजना, उजवला, उन सब को ग्राउन लेवल पे सही तरीके से लागू किया जाए, तो मेरा कोई भी ग्रीब भाई ना भूखा रहेगा और ना छत के बिना रहेगा. भारती जनता पार्टी जो है, कौन से अजन्डे को लेके ये जो टीवी सी अलेक्शन में बुद्री है. भाजपा एलेक्शन विकास के मुदे पर लड़ रही है, भाजपा ना सिर्फ वादे ही करती है, बल्कि उन्हें पूरा भी करती है. लोग गुपकार गेंग के खिलाफ हैं, मुझे पूरा ब्रोसा है, लोग मोजी जी के साथ हैं. रैनिकवा जी से हम आखरी सवाल करेंगे, आपकी जो कंसिचोंसी है, रामबन भी, आप अपने आपको कहां पे समझती हो अभी? अपने चनाव छेतर में, मैं बाकी विद्वारों से काफी आगे हूँ, जैसे जैसे मदान के दिन नजदीक आ रहे हैं, मेरे फेवर में वोट बढ़ते जा रहे हैं, आपके चैनल के बादिन से, मैं ये फ्रेंकली कहना चाती हूँ, कांग्रस और एंसी अपनी पूरी कोशि कर रहे हैं कि वोटर स्कोज जाती और धर्म के नाम पे बाढ़ सके, लेकिन वो ये बात भूल गये हैं, ये 2020 है, और आज का वोटर धर्म और धर्म और जाती के नाम पे नहीं बाढ़ जा सकता, ये आप 2019 के चनाव में देख चुके हैं, जहां शिरी राउल गांदी जी अप ये बाती जनता पार्डी से इंक प्मेर्डेट मिला था